क्या हाल है दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है वर्चुल लेर्निंग की सिरीज में और इस बार मैं रिशे आप सभी के लिए प्राइज लेवल की दूसरी क्लास लेकर आया हूँ और पिछली मरतबा हमने अपना टॉपिक जहां से छोड़ा था वही से हम प्राइज लेवल को समझते हुए आगे के अब हम कुश्चन सॉल करेंगे आगे अब टॉपिक को देखेंगे दोस्तो पिछली क्लास में हमने जो एंट्रियां शुरू की थी प्राइज लेवल को समझने के लिए उसमें हमने एक मई तक के सभी ट्रांजेक्शन देख लिए थे और हमने लगवग लगवग कुछ पर्चेज की इंट्रियां की थी जिसमें हम मोबाइल से रिलेटीड आइटम वगएरा खरीद रहे थे लेकिन जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि प्राइज लेवल असल में एक सेट होता है सेल करने वाले जो प्राइज होते हैं हमारे अलग-अलग कंडिशन्स में उसका एक सेट बना बनाया जो होता है वो होता है बना कर हम रख लेते हैं तो अभी तक तो फिलाल कोई सेल की इंट्री आई नहीं अभी तक तो सिर्फ हमने बिजनस में पर्चेज ही की है इंवेस्ट ही किया है लेकिन अब पर्चेज की इंट्री आएगी नहीं आएगी और अब सेल की इंट्री आएगी और उसके अंदर हम प्राइज लेवल का यूज करेंगे तो नॉर्मली अभी तक तो हमने नहीं किया है हमने बस उसकी सेटिंग ही देखी थी पर अब उस सेटिंग जो प्राइज लिस्ट हमने बनाया था वो काम कैसे करेगा वो हम अब देखेंगे तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं यहां मेरे पास यह पूरा डेबुक मैंने खोल रख है जिसके अंदर यह अभी मुझे दिखा रहा है कि मैंने लास्ट ट्रांजेक्शन जो है एक मई को किया था और इसमें भी सबसे लास्ट ट्रांजेक्शन ये था जिसमें मैंने पेमिन्ट रिसीब कर ली थी मिस्टर चेतन से 12,000 रुपे का और अब जो है हमारे आगे के ट्रांजेक्शन है ये एक मई के बाद 2 मई का है 2 मई 2016 का और इसमें हम देखें तो यहां पर मैं 50 पीस मैनुफेक्चर कर रहा हूं complete mobile set यानी mobile बना रहा हूं है यानी manufacturing journal की entry है एक बाद तो clear हो गई मुझे यहां इसका voucher बनाना पड़ेगा manufacturing का voucher बनाना पड़ेगा जैसा कि हमने पिछली क्लासों में सीखा है और इस mobile को बनाने के लिए हमें जो नीचे दिया गया है according to following bill of material इसका use करते हुए ये mobile हमें produce करना है यानी ये सारा stock लगा कर हमें ये mobile बनाना है यानी एक mobile को बनाने में इतना इतना समान लगता है और mobile बना कर जो भी stock निकले का उसे main location में store करना है साथ ही साथ इस पूरे process पे 10% lever charge भी जुड़ेगा तो चलिए दूस्तों सबसे पहले तो हम अपना एक voucher बना लेते हैं जो manufacturing journal का होगा इसके लिए आप inventory info में आओगे और यहाँ पर option होता है voucher types का voucher types में आकर आपको करना है create और मैं इसे नाम देता हूँ manufacturing journal और ये जो है एक तरीके का stock journal voucher है तो यहाँ से आप इसे stock journal चुन लेंगे और इसके बाद इसे आप automatically रखेंगे सीधे आपको आना है यहाँ पर use as a manufacturing journal और आप इसे yes कर देंगे और अब आप इसे यहाँ से accept करा लिजिए एक काम आपका हो चुका है अब दूसरा काम ये कि जो detail यहाँ पर ये दिया गया है इतना कि एक mobile बनाने के लिए इतना सब चीज इतना इतना लगता है यानि एक एक PC लगता है सब कुछ लेकिन इसी स्रेट पर और अब इन गोडावनों से निकाल कर लगाते हैं तो इसी को असल में कहा जाता है build of material और मुझे ये build of material जो मेरा mobile है उसी item के अंदर बताना पड़ता है बनाना पड़ता है तो हम क्या करेंगे अपने stock item को alter करेंगे क्योंकि मैं mobile पहले ही बना चुका हूँ और इस से पहले कि आप ये करे आपको ये देखिए ये रहा मेरा mobile और mobile में आकर बील of material का option अभी आपके पास नहीं आजाए होगा तो आप इसके लिए F12 कर लेंगे और ये रहा सबसे नीचे बील of material का option इसको आपने yes करना है सबसे पहले आपको ये करना है और यहाँ नीचे ये option आ रहा है बील of material का आप इसे yes कर देंगे एक नाम देने के लिए कह रहा है तो मैंने यहाँ पर इसे नाम दे दिया material, detail और mobile यह नाम हम दे सकते हैं ठीक टाक है अब आप यह बताएंगे कि एक बार में आप कितने item manufacture करते हैं तो मैं एक बार में एक ही item आइटम manufacture करता हूँ यहाँ मुझे डिया भी हुआ है तो मैं यहाँ पर एक डालूँगा और फिर इस item को बनाने के लिए क्या क्या दूसरी चीजे लगती हैं वो आपको बताना है तो सबसे पहले तो है integrated circuit वो आप चुन लेंगे और अब यह पूछ रहा इसको आप बनाने के लिए कहां से लाते हैं तो आप अलिपूर से लाते हैं अलिपूर आपको चुनना है कितनी quantity लगती है तो सब चीज एक ही लगता है आप एक ही डालेंगे rate इसमें बताने की ज़रूरत नहीं है microprocessor का है तो एक है लगता है और अलिपूर से लगता है वो आप बता देंगे अलिपूर और एक आगे जो है वो है mobile battery main location और mobile body और charger अलिपूर तो mobile battery है आपका main location और mobile charger इसको आप अलिपूर से निकालते हैं एक पीस लगता है और शायद body था तो mobile body भी लगता है इसको भी आप अलिपूर से उठाते हैं एक piece लगता है यह सारा आपने बता दिया कि एक mobile अगर बनाना है तो उसके लिए क्या क्या लगता है और आप उसे कहा कहा से निकाल कर लगाते हैं फिर आप बनाते हैं आप इसको ऐसे ही accept करा लिजी यह आपका item भी clear हो गया इसके बाद एक चीज और आपको करनी है F11 में आना है और inventory features के अंदर यह option आप yes कर देंगे cost tracking for stock item इसे भी yes कर देंगे और उससे पहले एक बार आप इसे भी yes कर देंगे यह दो option आप yes कर देंगे और बाकी सब ठीक टक है चलिए यह मैंने क्यों yes किया भी बताता हूँ लेकिन अभी फिलाल आपको manufacturing journal voucher खोलना है जिसको मैंने under stock journal मेंने बनाया है और stock journal का voucher खोलता है alt F7 से और stock journal नहीं मुझे manufacturing journal खोलना है यानि कि manufacturing journal के लिए भी आप alt F7 प्रेस करोगे और यह पूछेगा कि stock journal खोलना है यह manufacturing journal मैंने manufacturing journal चुन लिया आप बना क्या रहे हैं तो आप mobile बना रहे हैं और कितनी quantity में बना रहे हैं और कौन सी location में बना रहे हैं वो यहाँ पर बता देगा देखिए यहाँ पर 50-50 पिस सारे लग रहे हैं और rate क्या है वो rate आप इसमें देखें तो जो बोला गया है वही आपको इसमें बताना है IC 1500 रपे का एक set है तो वो सही डला हुआ है आप इसे ऐसे ही रहने नहींगे जो आपका माइक्रो प्रोसेसर है वो भी 1500 रपे का एक set है ऐसे ही डले रहने नहींगे मुबाइल बैटरी 600-1200 600 और 1200 लगबग सेमी है यह बस मैंने मुबाइल चार्जर की जगा बाड़ी और बाड़ी की जगा चार्जर उपर निचर कर दिया है लगबग लगबग इसने अपने आप ही उठा लिया इसके बाद मैंने अभी कुछ option येस कराए थे जिसमें से एक option था additional cost of purchase देखिए जो इस तरफ आपने item डाले यह तो regular item है यह तो कम से कम लगेंगे ही अगर इनके अलावा और कोई item हो तो वो आप यहां पर बता सकते हैं यह तो खुद bill of material की बज़े से आए है अगर कुछ extra में और कोई item लग रहा हो तो वो आप बता देंगे नहीं तो अलग से extra में अलग से माली जिये कोई ऐसा charge है rent, transport या labor charge इस तरह के charge लग रहे हैं जो इस 50 piece mobile को बनाने के लिए अलग से लग रहे हैं इतना तो लगी रहा है 2,44,000 पर और और भी इमाली जिये जैसे यहां पर बोला गया है कि 10% labor charge भी पूरे production पे लगता है यानि कि लगबग आपका 24,000 का 10% हो जाएगा ना आता नहीं वैसे अगर आपने वो option yes नहीं किया होता है F11 में additional cost of purchase वाला तो यहां labor charge का लेजर मिर पास नहीं है मैं बना लूँगा और इससे मैंने नाम दिया labor charge यह indirect expense में डालना है और इसे आप सीधे ऐसे ही accept करा दिने कितने percent है 10% यानि 24,000 आ गया और कुल मिला करके अब आप narration देना चाहे तो दे सकते है total cost आप की आई है additional 24,000 की यह 240,000 था मिला कर हो जाएगा 26,000 और per item यह तो 50 piece बनाने का total cost आ रहा है per item जो आपका mobile बन रहा है वो बन रहा है 5,280 रुपे पर piece और यह सारे मैंने main location में बना कर डाल दी अगला जो entry है अब उसकी तरफ बढ़ते हैं यह 2 मई की ही थी एक बार मैं चेक कर लूँ वो date मैंने क्या डाली है जो entry अभी बने की यह 1 मई है और असल में यहाँ 2 मई होना चाहिए था तो आप 2 डाल देंगे 2,5 यह हो गया अब आप इसे accept करा लेंगे अगली entry भी 2 मई को ही है तो यहाँ पर अब है कि जो योगेश था उसको मैं उसके पूरे पैसे चुका रहा हूँ और जो जस्वन था उसको भी मैं उसके पूरे पैसे चुका रहा हूँ तो सीदी सी बात है यह payment की entry करनी है पहले तो आपको एक फिर एक आपको receive की entry करनी है ने नी दोनों ही payment की करनी है एक सकंद देखने दीजिए makes payment to Mr. Yogesh for full settlement of his account है यह payment में जाएगी और यहाँ receive है यह payment लिखावा है इसकी वज़े से confusion है लेकिन यहाँ receive है यह payment आपको receive हो याणि यह अलग entry है और यह अलग entry है पर है दो तरिक की सबसे पहले मुझे payment करना है F5 करेंगे और किसे करना है वो आप एक बार देख लीजिए योगेश को करना है तो आप यहाँ से योगेश मिस्टर योगेश चुन लेंगे फुल सेटलमेंट करना है यानि जितना भी पैसा बनता है इसको दे दो अब cash में देना है bank में देना है मुझे नहीं मालूम तो मैं cash ही दूँगा लेकिन यह मैंने मिस्टर योगेश डाल दिया और 3,25,000 का है तो वो आप डाल देंगे debit में अगेंस reference यह जो balance है balance of rent and incentive जो बन रहा था उसका यह balance है तो यह मैंने इसे debit कर दिया credit में cash कर दिया और negative हो रहा है मेरा cash क्योंकि मैंने थोड़ा ज़्यादा ही पैसा खर्च कर दिया है इस वज़ा से फिर अब मैं receive की entry करता हूँ जिसमें अब मेरे पास पैसा आ रहा है और यह मैं receive कर रहा हूँ Mr. जस्वन से एक बार फिर से Mr. जस्वन अगर आप लोगोंने गौर किया हो तो मेरी entryों में लड़कियों के नाम नहीं होते सिर्फ लड़कों के ही होते सही है पैसे भी लड़कियों पर भरोसा कौन करे कई entry छोड़कर बाग गई तो जस्वन का जो है डेबिट चल रहा है तो यहाँ पर मैं क्योंकि पैसे ले रहा हूँ वो डेड़ लाग आप एक लाग पचास हजार क्रेडिट कर देंगे और अगेंस रेफरेंस में यह जो रेंट रिसीव होना था यह मैंने बता दिया कैश कर दिया यहाँ पर मैंने और अब आप इसे जस्वन को जो छोड़कर नहीं भागने वाला उसको आप एकसेप्ट करा लेंगे यह एंटरी आप ही हो गई दो माई की ही थी इसलिए मैंने तारीकों पर ध्यान नहीं दिया अगला ट्रांजिक्शन देखते हैं एक जून दो हजार सोला का है जिसमें मैंने पंदरा पीस मोबाइल बेचे हैं मिस्टर चेतन को मेल लोकेशन से बेचे हैं चलिए यह तो ठीक है दे ड्यू डेट फॉर पेइमेंट इस 10.06 से 2016 यानि की 10 जून तक पैसे आ जाने चाहिए दे रेट शुड भी 8.500 यानडी पर पीस का अकॉर्डिंग टू प्राइज लेवल असल में जो मिस्टर चेतन है इसके उपर प्राइज लेवल अपलाई हो रखा है देखिए जब हमने इसका लेजर बनाया था तब दिल्ली में औरेडी इसका एक बैलेंस बन चुका है 12,000 रुपेगा जो पिछले साल का था एक माई को वो चुकाने की तारिक थी पर अभी तक आया नहीं है चलिए कोई बात नहीं और अब जो एक ये एंट्री है ये एक जून की है जिसमें मैं इसे 15 पीस मोबाईल बेच रहा हूं और इसको चुकाने की तारिक है 10 जून और इसमें क्योंकि मैंने उपर बता रखा है कि दिल्ली वाला प्राइज लेवल लगा हुआ है तो उसके हिसाब से क्योंकि मैं इसे 15 पीस बेच रहा हूं उसके हिसाब से इसका रेट होना चाहिए 8500 पर पीस का अपने आप उठाना चाहिए क्योंकि मैं तो बाकी दिल्ली में क्या-क्या बीचने का सिस्टम है यह पहले ही बता चुका हूँ कि अगर 100 से कम किसी ने खरीदा तो उसको 8500 का मिलेगा अगर 100 से 500 खरीदा तो 8500 पर 5% डिसकाउंट 500 से 1000 तो 8% डिसकाउंट 1000 से उपर कुछ भी तो 10% डिसकाउंट यह दिल्ली का हिसाब किताब था और मैंने यहाँ पर जो हमारे लेजर बनाये थे उसमें जो चेतन था उसको दिल्ली से ही अटेच किया है मतलब कि अगर अब मैं F8 करता हूँ डेट चेंज करता हूँ और यह मैंने 1-6 कर दी एक सेंगरा रुकिए शायद यह जो मैंने इससे पहले वाली एंट्रियं की हैं इनमें मैंने दो माई नहीं डाला तो मैं वो डाल दूँगा पहले उनको ठीक करना ज़र भी है यह मिस्टर योगेश वाला भी दो माई का था चलिए अब जो हमारा ट्रांजेक्शन है वो है एक जून का तो यहाँ पर आप एक छेलेंगे जून एक जून और सेल की एंट्रिय है फेट करेंगे पार्टी कौन है तो पार्टी है चेतन और यह सब कीज़े आपको नहीं डाले नहीं सीधे कंट्रोल एसे एकसेप्ट करा लिए देखें जैसे मैंने चेतन डाला तो इस तरफ यहाँ प्राइज लेवल में दिल्ली आ गया अपने ही आप यानि कि इसका जो भी रेट डिस्काउंट किया और पुछाएगा तो दिल्ली के हिसाब से ही आएगा यहां सेल्स का लेजर यूज करना है वो में रपास नहीं मैं बना लेता हूँ यहां मैंने सेल्स का लेजर बना लिया और इसे आप एकसेप्ट करा लेगे क्या बेच रहे हैं आप ये बताइए मैं मोबाइल बेच रहा हूँ और कौन सी location से main location से कितनी quantity में ये हमें नीचे आकर देखना पड़ेगा तो ये आप बेच रहे हैं 15 15 की quantity है main location से तो वो आप बताएंगे quantity 15 rate देखिए क्या आता है तो rate यहाँ पर आगया आपने आप ही आपसे पूछा भी नहीं अगर कुछ discount मिल रहा होता जैसे कि माली जी मैं इसे कहता हूँ कि 750 की quantity है तो देखिए यहाँ पर 8% का discount भी मुझे मिल गया अगर मैं कहता हूँ 100 की quantity है तो 8500 के हिसाब से लगबग लगबग होना चाहिए था थोड़ा जादा पर मुझे 5% का discount मिल गया उसे साब से यह इतना मुझे दिखा रहा है इसका हो जाना चाहिए था 2,0 और लग जाते तो 8,50,000 पर 5% का discount काट के 8,7,000 ही बन रहा है लेकिन फिलाल तो 15 की ही quantity है तो आप 15 ही डालेंगे कोई discount नहीं मिलेगा लेकिन यह सब चीज़े अपने आप आएगी क्यूंकि मैंने यहापर दिल्ली का price level बोल रखा है हाँ, amount में आप चाहें तो add और deduct कर सकते हैं हो सकता है, यह चीज़ possible है आपने माली जीए बात कर लीवे 500 पर छोड़ने तो आप इसको 1,67,000 का बिल बना दो लेकिन फिलाल मुझे यही रखना है और अब आप इसे एक new reference देंगे और मैंने कहा sales on first June due date यहाँ पर 10 June की है तो मैं आगे के 9 दिन की मौलत दे देता हूँ 10 June को time खतम हो जाएगा और अब आप इसे accept करा लेंगे यह आपकी entry हो गई तो असल में यह होता है price level का इस्तेमाद इस तरह से हम price level को use करते हैं इतने से काम को असान करना आपको लग रहा अपके लिए तो छोटा user यह इतना खास क्या हुआ लेकिन यह खास है अगर आप बड़ी बड़ी inventory रखते हैं बड़े बड़े तरह की condition में आप deal करते हैं और बहुत अलग-अलग तरह के customer से तो इतना सारा price का system याद नहीं रहता तो आप पहले से ही बना कर रख लेते हैं और टेली फिर अपने आप उसको apply कर देता है चलिए अब हम अपना अगले transaction की तरह पढ़ते हैं ये भी एक जून का ही है जिसमें मैं payment receive कर रहा हूं Mr. इशांत से उसका जितना भी है full settlement करना है पिछले साल का जितना भी balance है उसके लिए with all interest balance calculate interest with rate of 4% यानि 4% का rate लगा कर interest calculate करना है जरा मैं इशांत का ledger चेक कर लेता हूं पहले तो देखिए इशांत का ledger उपर बनाया होगा यहां इस तरह और इशांत का अगर आप ledger देखे तो यह sundry creditor है पर इसका balance 13,000 रुपे debit में था और 13 अप्रेल तक की छूट थी 13 अप्रेल तक अगर पैसे आ गए तब तो ठीक है नहीं आए तो फिर interest लगेगा पर उस समय जब मैंने ledger बनाया था तब मुझे interest कैसे लगाना है यह मालूम नहीं था पर आज इस समय मुझे entry के time पता चल रहा है कि 4% का interest लगाना है और यह चीज जो होती है यह हम उसके ledger में ही define करते हैं कि किसी भी आदमी से कितना interest वसूलना है तो इस काम को करने के लिए मुझे सबसे पहले इशांत का ledger खोलना पड़ेगा और उससे पहले क्योंकि मुझे interest calculate करना है तो accounting features में आके मुझे interest के option भी चालू करने पड़ेगे यह option मैंने चालू कर लिया interest का अब आप इसे accept करा लेंगे और आएंगे इशांत का ledger खोलना है alter करेंगे हम और यह रहा है इशांत का ledger सब चीजे ठीक हैं करने है amount to be added और deducted rate बताया 4% महीने भर का है बस पूरे महीने का 4% है यह मैंने बता दिया इतना amount है new reference है 13 दिनों का time है और अब मैंने इसे accept करा लिया 13 दिनों में अगर payment आ गई यानि 13 April तक तब तो कोई interest नहीं लेगेगा लेकिन आज जो तारीक है जिस तारीक को payment आ रही है वो तारीक है 1 June यानि लगबग लगबग आप बहुत आगे आ चुके हैं लगबग एक महीने 17 दिन आप extra ले चुके हैं और इसका interest आपको देना पड़ेगा और मैं चाहता हूं कि टेली खुद बाखुद क्योंकि वो आदमी debit में चल रहा है तो उसके नाम से एक interest calculate कर दे इसको करने के लिए सबसे पहले हमें एक class बनानी पड़ती है voucher की जिसमें अपने आप interest calculate हो जाता है inventory info में आना है और voucher type में आना है alter करना है क्योंकि वो आदमी debit में चल रहा है उसका balance debit में पड़ा हुआ है तो मैं उसके लिए एक debit note issue करूँगा और उसके अंदर भी मैंने interest receive की एक class बना ली और इसमें आप interest के लिए ये option yes कर देंगे दोनो और accept करा लेंगे ये class बन गई अब आना है और आपको entry करने के लिए voucher खोलना है सबसे पहली बात तो वो already debit में चल रहा है interest लगा के मुझे और उसको थोड़ा debit करना है फिर कुल मिला कर जो पैसे में वो debit हो जाएगा जितने पैसे उसके debit हो जाएगे वो सारे मुझे receive कर लें इतना काम मुझे करना है क्योंकि full settlement करने के लिए बोला गया है देखिए हैं यहाँ पर यहाँ तो है कि 4% rate लगेगा और जो last year का balance था वो सारा का सारा interest के साथ वसूलना है तो उसके उपर जो पैसे थे उसके पिछले साल वाले वो तो debit है यानी 13,000 13,000 के उपर 4% के हिसाब से एक महीने 17 दिन का interest लगाना है 13,000 debit था interest लगा के और debit करना है और फिर जब payment मिलेगी तो सारा का सारा credit में कर देना है सबसे पहले हमें करना है control F9 debit note खोलने के लिए पर यहाँ पर debit note वाले option चालू नहीं है आप पहले उसे चालू कर लेंगे यह वाले option चालू करने है yes और सिर्फ एक ही चालू कर लिजे बाकी और कुछ चालू नहीं करना है इसके ओद control F9 करेंगे तो यह पूछेगा simple debit note खोलना है या फिर आपने interest receive की class बनाई है वो खोलना है तो मुझे interest receive की class खोलनी है तारीख है 1 June और इसमें देखिए तो यह बताता है कि ऐसा एक ही आदमी है जिसका interest बनता है वो है इशांत अपने आप ही बता दीगा मैंने उसे चुन लिया तो यह बताता है कि 13,000 रुपे के balance पे I think मेरे ख्याल से interest के parameter में कुछ गरबर है एक चीज छूट गई है मेरे ख्याल से क्योंकि 62 दिनों का interest यह मुझे दिखा रहा है पर 62 दिनों का लगेगा नहीं आप एक काम कीजिए F11 करके accounting features में interest का यह दूसरा वाला option भी चालू कर लेंगे ताकि मैं हर एक चीज दिटेल में खुद डाल सकूँ और अब लेजर में आकर alter करना है इशानत का लेजर खुल लेंगे और जो interest वाले option है उसमें यहां मैंने 4% बताया ओके यहां देखिए यह है always पर मैं चाहता हूँ कि always नहीं यानि जब से bill बना तब से नहीं बलकि जब से due date निकल गई तब से लगाना है और due date of invoice reference हम ले लेंगे calculate भी तब करना है जब due date निकल जाए और करना भी वहां से है जहां से due date है कहने का मतलिए है कि interest तब ही लगेगा देखिए यहां पर है applicability यानि interest लगेगा कब तो जब तारिक निकल जाएगी तब लगेगा और माल लीजी 10 दिन की महला दी थी आज 11 दिन हो चुका है तो जब मैं 10 दिन के बाद 11 दिन payment के time आया तो उसने बोला भाई interest लगेगा अब 11 दिन का interest लगेगा या एक दिन का लगेगा वो आप यहां बताते हैं अगर मैंने बोला due date of invoice reference तो इसका मतलब यह हुआ कि एक ही दिन के लगेगा 10 दिन छोड़ दो उसके बाद लगा तो मैंने यही चुनना है और अब आप इसे accept करा लेंगे अब आपका काम हो जाएगा यही बस गरबढ़ थी voucher खोलेंगे और debit note खोलना है interest receive की class खोलनी है दिखा देगा इशांत इशांत का 13,000 पर अगर 13 अपरेल है तो एक महीने 17 दिन के हिसाब से और फिर 31 का भी महीना हो जाता है बीच में तो लगवग लगवग 49 दिन बनते हैं 49 दिन का interest बनता है 849 रुपे का 33 पैसे का अल्रेडी वो 13,000 से debit में था अब मैं इतने में और debit कर रहा हूँ और इसको मैंने credit में कर दिया क्योंकि interest receive हो रहा है ना मुझे तो मैं यहां interest receive ब्याद हूँ यह पैसे क्यों debit हुए क्यों मेरी property में add हो गए क्यों उसके नाम पर चड़ गए क्योंकि मुझे interest मिल रहा है यहां मैंने एक लेजर बना लिया interest receive वेबल का interest receive वेबल का spelling mistake है थोड़ा ignore करो यह तना और यह indirect income है और अब आप इसे ऐसे accept करा लेंगे यह हो गए आपका और ठीक है अब आप इसे accept करा लिजे यह आपका काम हो गया अब क्या करना है इसी तारिक को मुझे उसके सारे पैसे वसूलने भी है यानि receive की entry करना है इसी तारिक में एक जुन को ही credit कर दूँ मैं इशांत को तो देखिए 13,000 नहीं बलकि उसमें 849 रुपे जोड कर और debit हो रहा है पर अब मुझे इसका पूरा हिसाब किताब सेटल करना है तो वो मैंने यहाँ पर डाल दिया अगेंस reference लिया मैंने और debit हो गया cash मुझे अब cash मिला है वो जो interest वाले पैसे मैंने इशांत में रिकारा दिये थे debit वो भी मुझे अब मिल रहे है और अब मैं इसे accept करा देता हूँ यह हुआ हमारा transaction यह था एक जून का अगला transaction है दो जून का यानि सबसे पहले मैं तारीक चेंज कलता हूँ मैं तारीक में बहुत गड़ बड़ोती है दो जूना पर ठीक है अब आजओ सेल करे मैंने 20 पीस मोबाइल कापा सेड़ा से मिस्टर लोकेश को 40 दिन चुकाने के लिए दिये मैंने 40 दिन के बाद interest लगेगा 12% मोबाइल का जो rate है वो यही होना चाहिए क्योंकि वो 20 पीस ले रहा न तो यही होना चाहिए according to haryana price level मतलब सीधी से बात है जो लोकेश का ledger है वो हम पहले ही बना चुके है पर 12% का rate उसमें डाला नहीं है तो डालना पड़ेगा चलिए देखिए कैसे करना है जो लोकेश है लोकेश का ledger भी बना पड़ा है तो मैंने ये मैंने एक्ट्वल में alter करना है मैंने एक बार इसे चुन लिया और control एंटर कर दिया अब आप लोकेश के ledger में कर देगे interest वाले option को yes इसे भी yes और इसको yes और इसको भी yes क्या rate है वो आप देखिए हैं आपर 12% का rate है महीने भर लगना है all balance ले ले लेते हैं past due date और due date of invoice reference इसे आप ऐसे ही accept करा लेंगे बस अब और कुछ नहीं करना है अब आप entry कर दीजे सिधे sales की entry है 20 पीस पेचे है F8 location है हर यहना का price level लगेगा अपने आप आगया sales चुना मैंने अब बताईए item item है mobile location कापसेडा से मैं बीच रहाँ कापसेडा में में पास 20 पीस है मैंने 20 पीस दिये rate अपने आप आगया discount भी आगया 2% rate 8500 ही आया जैसा इसने बोला था और इसे आप accept करा लेंगे और इसे एक new reference देते है मैंने का sales on 2nd June और due date इसकी 40 दिनों की बोली जई है तो आप 40 दिन डाल देंगे यहाँ पर और इसे आप ऐसे ही accept करा लेंगे अगला transaction क्या है दो जून का ही है audit become insolvent and only 10% of all balance could be recover audit बरबाद हो गया और उसकी वज़े से सिर्फ जितना मैंने उसको पैसा दे रखाता है जितना मुझे वसूल ना था उसमें से 10% ही मिला यानि 90% का bad debit हो गया तो देखिए क्या चीज़ है अब मेर को मालूम पढ़ चुका है कि audit बरबाद हो चुका है उससे पैसा नहीं आने वाला तो मैं क्या करूँगा जितना भी balance है उसका वो चेक करूँगा कैसा चल रहा है तो audit का जो है laser वो मैं चेक करना चाहता हूँ तो कोई भी simple सी entry कर लो मालो अगर कोई भी आदमी बरबाद होता है तो normally उसमें से 10% अगर recover हो रहा है तो अब बैसली में वो मेरे को पैसा देगा यानि वो debit में चल रहा है और पैसा में receive करूँगा तो F6 में ये entry होगी credit तो हो जाएगा उदित अब इसका एक लाग का balance था मैं सारा का सारा ही खतम कर दूँआ कि मुझे मालूम पढ़ जाएगा ये नहीं दे पाएगा अब इसके पास है ही नहीं अगेंस reference में मैंने ये कर दिया और debit क्या है cash पर cash मिला कितना सिर्फ 10,000 10% ओके और बाकी क्या होई तो बाकी हो जाएंगे इसको हम कहते हैं bad debit यानि कि indirect expense में आप कह सकते हो इसको एक तरीके से profit and loss भी हो सकता है जो भी 90% का मेरा ये हो गया नुपसान तो मैंने वो debit में दिखा दिया नुपसान हमारे सारे debit ही होते हैं दो जून का transaction था accept करा लेंगे अगला और last transaction जो हमने price level वाले question में देखा कि हमने किशोर को payment कर दी है और यूको बैंक से की है अपने बैंक अकाउंट से की है पूरा settle करने के लिए और discount मिला है 10,000 रुपे का ये entry है payment करी है 2 जून को है तो आप F5 करोगे और ये Mr. किशोर को मैंने payment करी तो वो debit हो गया 2,8,500 पे इसका पूरा हिसाब किताब खतम करना है तो 2,8,500 मैंने डाला है हाँ पर against reference ये पूरा नला बिल जो sale किया था वो credit में पहले तो मुझे discount काटना है कि उनकी मुझे 10,000 का discount मिला है तो मैंने alter see किया और मैंने ये ledger बनाया discount receive के नाम से और discount receive जो है नॉर्मली हम जो है indirect income में डालते हैं तो यहां मैं इसको पहले receive में डाल दूँ और ये indirect income में होगा तो आप ये डाल देंगे और इसे accept करा लेंगे वै कितने का discount बनता है 10,000 का discount है और debit, sorry credit में मैंने bank कर दिया बागी पैसे मैंने bank से दे दिये 10,000 का discount काटने के बाद ये मेरा 2 जून का transaction हुआ अब मैं इसे accept करा लेता हूँ तो दोस्तों ये सारे transaction हमने देखे ये एक छोटा सा example देखा जिसमें हमने price level को use करके देखा और भी इसके साथ हमने दूसरे कई सारे topic देख लिए एक तरीके से manufacturing journal देखी लिया हमने और भी interest calculation भी कर लिया साथी साथ go down के भी option यूज हो गए तो इसी तरह के कामों के लिए normally हम price level को use करते हैं जब हमारे पास बड़ा-बड़ा कोई price को set करने का structure बगएरा हो तब normally आप लगबग समझी गया होंगे इसके साथ ही इस example के साथ ही तो आप इसी तरीके का कोई और question भी probant आपको ट्राइर करके देखना चाहिए तो आप करसकते हैं या मैं तो कोःग없이 suggest करूँग आपको कि आप इसी question को खुद करके देखें इस question को गर आप लेना चाहिए या अगर आप जिस फाइल से मैं आपको यह questions कराता हूँ यह अगर आप लेना चाहिए तो इसके लिए आप मुझे मेरे mail id पे request mail send कर सकते हैं यह file आपको मिल जाएगी इसी तरह के अगले videos में मैं आपसे मिलता रहूँगा तब तक के लिए फिलाल इस video को देखने के लिए thanks मिलते हैं हम अपने अगले tutorial में